Hlw friends, तो आज हम देखने वाले IUPAC नामकरण बहुत ज़्यादा आसान ट्रिक से देखेंगे। तो इतनी मेरी गारंटी कि वीडियो देखने के बाद ये IUPAC आप निकालना एकदम आसानी से सीख जाओगे, ठीक है। तो चलो देखते हैं IUPAC नामकरण इनका, ठीक है। तो देखो ये इसका Part :- 2 वीडियो है IUPAC नामकरण का। इसके पहले वाले वीडियो में हम एल्केन, एल्कीन और एल्काइन तीनों का IUPAC निकालना आसानी से सीख चुके हैं, ठीक है। तो इस वाले वीडियो में हम देखेंगे, जैसे आप देख रहे हो आपकी जैसे ब्रांच निकली होती है, ऐसे ग्रुप लगे होते हैं, तो इनके IUPAC नाम कैसे निकाले जाते हैं, ठीक है। तो चलो देखते हैं, देख सकते हो आप। तो चलो निकालते हैं इनके IUPAC नेम। तो देखो पहला नंबर वाला कुछ जो क्वेश्चन है वो हमारा ये है, तो एकदम आसानी से निकालेंगे इसका IUPAC नाम। तो देखो आपको IUPAC नाम लेने से पहले सबसे पहले एक काम करना होता है। क्या काम करना होता है, आपको इसमें सबसे लंबी श्रृंखला चुननी होती है, ठीक है, तभी आप IUPAC नाम निकाल सकते हो। अगर हम देखो कार्बन की सबसे लंबी श्रृंखला, कार्बन की आपको लॉन्ग चेन चुननी होती है, तब आप IUPAC नाम निकाल सकते हो, ठीक है। सबसे पहले काम क्या होता है, हमें कार्बन की लॉन्ग चेन देखनी होती है। जैसे कि अगर हम नंबरिंग करें, देखो जैसे 1 2 3 4, तो देख रहे हो कार्बन कितने, चार बार, मतलब चार चेन इसकी मिल रही है। अगर लेकिन अगर यहाँ से हम करें, देखो कैसे 1 2 3 4, 4 इधर से भी मिलेगी। जैसे हम ऐसे करना चाहें, देख सकते हो सी एच थ्री, तो देखो अगर हम इधर से करते हैं 1 2 3 4, ठीक है, तो 4 ही मिलेगी, मतलब 4 से ज़्यादा नहीं मिल सकती हमें। तो हमें सबसे पहले क्या देखना होता है, कार्बन की लंबी चेन देख सकते हो 1 2 3 4, 4 दोनों में मिल रही, इधर से भी 1 2 3 4। देखो आप सबसे लंबी चेन हमने ढूंढ ली, कार्बन की लॉन्ग चेन ढूंढ ली, ठीक है। और दूसरा नंबर पॉइंट होता है जिधर से ग्रुप आपको नज़दीक मिल रहा हो उधर से नंबरिंग की जाती है। जो नंबरिंग हमने 1 2 3 4 की है, आपको जहाँ पे ग्रुप नज़दीक मिले उधर से ही नंबरिंग की जाती है। तो देखो अगर हम इधर से नंबरिंग करते हैं तो ग्रुप कितने नंबर पे मिल रहा है, 1 2 3, ये जो आपका मेथाइल ग्रुप लगा हुआ है, ठीक है, कितने नंबर पे मिल रहा है, 1 2 3, तीसरे नंबर पे मिल रहा है। और इधर से गिने तो 1 2, दूसरे नंबर पे मेथाइल ग्रुप मिल रहा है। तो आपको नंबरिंग हमेशा उधर से करनी है जिधर से, जिधर से आपका क्या ये ग्रुप जो लगे होते हैं, जैसे कोई भी ग्रुप लगा हो मेथिल एथिल या आपका क्लोरीन ब्रोमीन कुछ भी लगाए, तो वो क्या हो, वो आपका नज़दीक मिल रहा, उधर से ही नंबरिंग करनी है। तो इधर से करने पे दूसरे पे आ रहा है, इधर से करने पे तीसरे पे आ रहा है, तो कौन सी नंबरिंग सही होगी, ये वाली, और ये वाली गलत होगी, क्योंकि आपका IUPAC नाम के ये रूल होते हैं कि पहले आपको कार्बन की सबसे लंबी श्रृंखला चुननी है और फिर क्या करना है, उस तरफ से नंबरिंग करनी होती है कार्बन की, कार्बन में नंबर उस तरफ से लिखना होता है जिस तरफ से ग्रुप नज़दीक मिल रहा हो। तो चलो देखते हैं आप, ये वाला तो हमने जान गए ये रॉन्ग है, ठीक है। तो इस वाले का देखते हैं नंबर, इसके नाम क्या होगा। तो देखो अब आपको क्या करना होता है, सबसे पहले इसका नाम लिखना होता है, ठीक है, जो आपका ग्रुप लगा हुआ है, ये ग्रुप कितने पे लगा हुआ है, दो, दूसरे कार्बन पे लगा हुआ है ना, तो आपको कुछ नहीं करना, बस यहाँ पे 2 लिखना है। और देखो लगा क्या है आपका, ये C H three, C H three कौन सा ग्रुप होता है, मेथिल ग्रुप होता है। अगर सी टू एच फाइव लगा होता तो एथिल ग्रुप होता, मेथिल लगा है ना, तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, 2 लिखा, दूसरे कार्बन से जुड़ा है तो 2 मेथिल, क्या लिख दिया हमने, टू मेथिल, ठीक है, टू मेथिल लिख दिया। आप क्या लिखेंगे आगे, टू मेथिल लिख दिया। आप देखो यहाँ पे कितने कार्बन, ये जो श्रृंखला हमने देखी, चेन देखी है, लॉन्ग चेन कितने कार्बन की, एक दो तीन चार, चार कार्बन की है। तो हमने देखा था एक कार्बन के लिए मेथ होता है, दो कार्बन के लिए एथ होता है। तो देख सकते हो आप, अगर आपको एक कार्बन की चेन है तो उस पर मेथ लगाते हैं, दो कार्बन तो एथ, तीन कार्बन के लिए प्रोप, चार के लिए ब्यूट, पाँच के लिए पेंट, छः के लिए हेक्स, सात के लिए हेप्ट, आठ के लिए ऑक्ट और नौ के लिए नॉन लगाते हैं, और दस कार्बन हो तो डेक लगाते हैं, ठीक है। तो देखो हमने ये वाला तो ये सब पिछले वीडियो पे देख चुके हैं हम, ठीक है। तो इस वाले वीडियो पे देखो देखते क्या है कि आपने यहाँ पे कितने कार्बन है, एक दो तीन चार, और इस वाले कार्बन का तो हम लिख ही चुके हैं, पांचवा कार्बन था जिसका टू मेथिल लिख चुके हैं, तो चार कार्बन, इसलिए क्या लगेगा, चार कार्बन के लिए देखो क्या लिखता है, ब्यूट। तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, टू मेथिल लिख दिया। अब यहाँ पे क्या लिखेंगे, ब्यूट, ब्यूट लिख दिया। अब हमें तीसरा ये देखना होता है कौन सा ये हाइड्रोकार्बन किस प्रकार का है। देखो अब हमें क्या देखना है, ये कैसा हाइड्रोकार्बन, किस प्रकार का हाइड्रोकार्बन, ठीक है। तो ब्यूटिल, ब्यूट तो हमने लिख दिया। आप देखो ये इसमें आप देख रहे हो सिंगल बॉन्ड है, क्या है, सिंगल बॉन्ड। तो ये क्या है आपको पता है, एल्केन है। क्या है, एल्केन है, संतृप्त हाइड्रोकार्बन है, एल्केन, ठीक है, जिस पहले वाले वीडियो में हम सब देख चुके हैं, ठीक है। तो ये एल्केन, आप ये याद रखो कि सिंगल बॉन्ड है तो वो एल्केन होगा, ठीक है, सिंगल बॉन्ड है तो वो क्या है, एल्केन। तो देखो अब आपको कुछ नहीं करना, ब्यूट लिखा, अब एल्केन पता चल गया कि एल्केन है तो बस लगा देना एन, ठीक है। आपको लास्ट वाला लगा देना, जैसे एल्केन है तो एन निकल रहा है ना, तो आपको ब्यूट प्लस एन लिखना है, ब्यूट प्लस एन क्या हो जाएगा, ब्यूटेन। तो इसका नाम क्या हो जाएगा, टू मेथिल ब्यूटेन। कैसे हुआ, दूसरे पे मेथिल ग्रुप लगा था, टू मेथिल लिख दिया। ब्यूटेन क्यों हुआ, क्योंकि चार कार्बन थे, हमें पता है चार कार्बन के लिए ब्यूट लगता है, इसलिए ब्यूट लिखा, और एल्केन ग्रुप है इसलिए हमने क्या कर दिया, लास्ट में एन लगा दिया, तो क्या हो गया, टू मेथिल ब्यूटेन, ठीक है। देख सकते हो कितना आसान है IUPAC निकालना। आप थोड़ा एक दो एग्जाम्पल और देखते हैं जिससे और आसान लगे आपको। तो देखो अब ये अगला वाला एग्जाम्पल जो हम ले रहे हैं, C S three, C S, C H two, C S three और यहाँ पे C two H five ethyl group लगा है, ठीक है। तो देखो इसका IUPAC नाम कैसे लिखेंगे, तो हमने सबसे पहले आपको बताया, आपको पहले क्या करना पड़ता है, कार्बन की लॉन्ग चेन, लंबी श्रृंखला ढूंढनी पड़ती है। तो देखो लंबी श्रृंखला ढूंढते हैं, अगर हम सीधी वाली ले रहे हैं तो एक दो तीन चार, हमें चार कार्बन मिल रहे हैं। और अगर हम ऐसे लें, देखो एक दो तीन चार, इधर से भी चार कार्बन मिल रहे हैं आप, तो देखो और इधर से ले तो एक दो तीन, तीन कार्बन मिल रहे हैं, ठीक है। तो हमें क्या करना है, लंबी श्रृंखला लेनी। क्या करना है हमें, हमें लंबी श्रृंखला लेनी है। तो हम लंबी श्रृंखला कैसे लें, तो हमें अब ये सोचना है हम लंबी श्रृंखला कैसे लें, ठीक है। तो चलो देखते हैं। आप तो यही सोच रहे होगे आप सर की सीधा सीधा कर दो, एक दो तीन चार, चार कार्बन ही मिलेंगे लंबी श्रृंखला पे, चार कार्बन ही मिलेंगे ना। लेकिन चार कार्बन भैया नहीं मिलेंगे क्योंकि इस पर एक लोचा है क्या, देखो C S three, C H, C H two, C H three, लेकिन यहाँ पे जो आपका सी टू एच फाइव लिखा हुआ है ये, इसको हम इस टाइप से भी लिख सकते हैं, सी एच टू और सी एच थ्री। तभी तो देखो दो कार्बन सी टू और पाँच hydrogen C two H five. तो देखो हम यहाँ पे क्या कर देंगे, यहाँ पे हम लिख देंगे सी एच टू, और यहाँ पे क्या लिख देंगे, सी एच थ्री। इसी टाइप के क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछे जाते हैं, लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि लॉन्ग चेन कौन सी वाली होगी, ठीक है, लॉन्ग चेन कौन सी वाली होगी। आप देखो, आप अगर गिने कितनी लॉन्ग चेन मिलेगी, एक दो तीन चार पाँच, अभी तक चार ही मिल रही थी, लेकिन आप कितनी मिल रही, पाँच। देखो एक दो तीन चार पाँच, पाँच मिल रही ना। तो देखो अभी तक हम देख रहे थे कि इस टाइप पे हमें लग रहा था कि चार ही सबसे लंबी में हमें चार कार्बन मिलेंगे, लेकिन अब क्या हो गया, पाँच कार्बन मिल रहे हैं। तो हम कौन सी वाली लेंगे, जिस पे कार्बन होंगे क्या ज़्यादा, जिस पे कार्बन क्या होंगे ज़्यादा। तो देखो कार्बन इस वाली चेन पे ज़्यादा है, तो हम क्या करेंगे, ये वाली चेन लेंगे आपकी, देख सकते हो आप। तो देखो हम क्या करेंगे, नंबरिंग करेंगे एक दो तीन चार एक पाँच, ठीक है। पहले आप, आप देखो पहला वाला पॉइंट पूरा हो गया, लॉन्ग चेन देखनी है। फिर क्या करना है, ग्रुप हमें देखना है, हमें देखना है कि ग्रुप किधर से नज़दीक मिल रहा है। देखो हमने जैसे इधर से किया एक दो तीन, तीसरे नंबर पे ग्रुप मिल रहा है मेथिल ग्रुप, और अगर हम इधर से नीचे से करते हैं एक दो तीन चार पाँच, तो इधर भी हमें तीसरे नंबर पे ही ग्रुप मिलता। तो कोई दिक्कत नहीं, दोनों तरफ से तीसरे मिल रहा है, तो चाहे आप इधर से नंबरिंग करो चाहे इधर से, तो दोनों काम हो गए। आप चलो इसका नाम लिखते हैं, ग्रुप कौन सा लगा हुआ है, मेथिल। जैसे उसमें नाम लिखा था हमने क्या टू मेथिल था, जैसे पहले ग्रुप वाले का नाम लिखा था उसी प्रकार इसमें भी लिखेंगे। देखो कैसे, क्या कितने नंबर पे ग्रुप लगा है, तीसरे पे, तो तीन लिखा, तीन, और फिर क्या करेंगे, कौन सा ग्रुप लगा है, मेथिल ग्रुप लगा है, तो थ्री मेथिल लिख देंगे, ठीक है, थ्री मेथिल लिख दिया हमने। अब क्या होगा, देखो अब हमें क्या करना पड़ता है, हमें देखना पड़ता है वो एल्केन है, एल्कीन है, एल्काइन है, कौन सा है। तो देखो इसकी भी बात करें कौन सा है, इस पर सिंगल बॉन्ड हर जगह सिंगल बॉन्ड लगा हुआ है, तो हमें पता चल गया एल्केन है, ठीक है, एल्केन है। एल्केन में लास्ट में क्या लगता है, एन लगता है, लास्ट में एन लगता है। तो और देखो आप देखते हैं कितने कार्बन है इस पर, मतलब ये जो लॉन्ग चेन हमने देखी इस पर कितने कार्बन है। तो देखो कार्बन चेक करो, एक दो, सॉरी इधर एक, ये आपका था एक दो तीन चार पाँच, पाँच कार्बन थे। तो पाँच कार्बन के हम लिए हम क्या लगाते हैं, पेंट लगाते हैं। तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, पेंट। तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, पेंट लिख देंगे। और है कौन सा हमारा, एल्केन है, तो लास्ट में क्या लगा देंगे, एन। तो इसका नाम क्या हो गया, थ्री मेथिल पेंटेन। देख सकते हो एकदम आसान है, कुछ नहीं किया, बस आपको क्या करना है, कितने कार्बन लॉन्ग चेन में कितने कार्बन, पाँच है, तो पेंट लिखा, और हमें पता है ये सिंगल बॉन्ड सब में लगा है तो एल्केन है, तो हमने लास्ट में लगा दिया एन, तो थ्री मेथिल पेंटेन इसका नाम हो गया। जिस प्रकार उसका हुआ था टू मेथिल पेंटेन, इसी सॉरी टू मेथिल ब्यूटेन, उसी प्रकार इसका भी हमने आसानी से निकाल लिया थ्री मेथिल पेंटेन, ठीक है। अब अगला एग्जाम्पल देखते हैं। तो अगला एग्जाम्पल देखो, C S three C H double bond C S C S three, ठीक है। तो आप देखो सबसे लंबी चेन की बात आती तो लंबी चेन तो इसमें यही होगी एक दो तीन चार, पहले नंबर में लंबी चेन देखना है, फिर ग्रुप देखना होता है, इसमें कोई ग्रुप तो लगा नहीं है, तो अब हमें क्या देखना पड़ता है, जब ग्रुप ना लगाओ तो हम दोबारा उस पर क्या देखते हैं, डबल बॉन्ड और ट्रिपल बॉन्ड, इनको चेक करते हैं, जिधर से डबल बॉन्ड और ट्रिपल बॉन्ड नज़दीक मिलते हैं उधर से नंबरिंग करते हैं। जैसे आप ये देख रहे हो C S three C H double bond C H C H three, ठीक है। अब हमें क्या करना है, डबल बॉन्ड जिधर से नज़दीक मिल रहा उधर से करते हैं नंबरिंग, ठीक है। एक दो तीन चार, अगर इधर से करें तो एक दो तीन, चार। और अगर इधर से करें तो एक, दो, तीन, चार, मतलब दोनों तरफ से हम देख रहे हैं दूसरे कार्बन पे ही हमें डबल बॉन्ड मिल रहा है। इसमें भी दूसरे कार्बन के बाद ही डबल बॉन्ड मिल रहा है। क्या मिल रहा है? दूसरे कार्बन के बाद ही हमें डबल बॉन्ड मिला। तो हम नंबरिंग चाहे इधर से कर सकते हैं चाहे इधर से, ठीक है। पहले आपको लॉन्ग चेन ढूंढनी, जब डबल बॉन्ड वाला सिस्टम तो आपको डबल या ट्रिपल बॉन्ड इधर से नज़दीक मिले, उधर से नंबरिंग करनी है, ठीक है। तो चलो अब इसका भी नाम आसानी से लिख लेते हैं हम। तो देखो अब हमें करना क्या है, आप देखो इस पर कोई ग्रुप तो लगा नहीं कि हमें ग्रुप का नाम लिखना पड़ेगा, इस पर डायरेक्ट है ना। तो देखो कार्बन कितने हैं, चार, देखो एक दो तीन चार, चार कार्बन है, ठीक है। तो देखो चार कार्बन के लिए क्या लगता है, चार कार्बन के लिए ब्यूट लगता है, चार कार्बन के लिए क्या लगता है, ब्यूट लगता है। तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, चार कार्बन के लिए लिखेंगे ब्यूट। अब आपको देखो, आप मेन बात है आपको क्या करना है, ब्यूट लिखना है, हिंदी से लिखो या इंग्लिश से कुछ भी लिख सकते हो, ठीक है। ब्यूट लिखना है, ब्यूट लिख दिया हमने। आप देखो अब आपको क्या करना पड़ता है, जिस नंबर पे आपका डबल बॉन्ड लगा है उसको आपको क्या करना है, ब्यूट टू लिखना है, ठीक है। आप टू लिखा हमने। आप देखो आप क्या करना है, आप देखो डबल बॉन्ड लगा होता है तो आप याद रखो डबल बॉन्ड के लिए इन लगाते हैं, अगर ट्रिपल बॉन्ड है तो आइन लगाते हैं, ठीक है। हिंदी पे लिखना चाहो तो इन लगाते हैं, ठीक है, इन, और ट्रिपल बॉन्ड के लिए आइन लगाते हैं, ठीक है। ट्रिपल बॉन्ड के लिए क्या लगाते हैं, आइन लगाते हैं, ट्रिपल बॉन्ड के लिए आइन लगाते हैं, डबल बॉन्ड के लिए इन। तो देखो क्या हो गया, ब्यूट टू। आप देखो डबल बॉन्ड है इसलिए क्या लगाएँगे, इन, तो ब्यूट टू इन, ठीक है, आप ऐसे लिख सकते हो, ठीक है। तो इसका नाम क्या हो जाएगा, ब्यूट टू इन। कैसे, दो पे डबल बॉन्ड था ना इसलिए टू लिखा, और हमने देखा डबल बॉन्ड लगा तो इन लगेगा, और ट्रिपल बॉन्ड लगा होता तो आइन लगेगा, डबल बॉन्ड है तो ब्यूट टू इन, ठीक है। तो इसका नाम क्या हो गया, ब्यूट टू इन। तो एकदम आसान निकालना, बस लॉन्ग चेन देखो कितने कार्बन लॉन्ग चेन पे उसके हिसाब से लिख दो, ब्यूट है तो ब्यूट लिख दिया, दूसरे कार्बन पे डबल बॉन्ड लिखा तो ब्यूट टू, और हमें पता है डबल बॉन्ड के लिए इन लगता है, ट्रिपल के लिए आइन लगता है, तो डबल के लिए इन लगा दिया, ब्यूट टू इन। अब अगला नंबर देखते हैं, देखो ये देख सकते हो ये वाला है हमारा, तो चलो इसको देखते हैं। तो देखो इस पर भी उसी प्रकार होगा, हमें क्या करना है, पहले लॉन्ग चेन ढूंढनी है, फिर डबल बॉन्ड इधर से नज़दीक मिले उधर से। तो देखो लॉन्ग चेन ढूंढे, एक दो तीन चार पाँच, पाँच कार्बन है तो पाँच कार्बन नंबरिंग कर दो, चाहे इधर से करो चाहे उधर से। क्यों इधर उधर से दोनों तरफ से कर सकते हैं, क्योंकि अगर आप इधर से करोगे तो आपको किस कितने नंबर पे डबल बॉन्ड मिलेगा, एक दो तीन, तीसरे नंबर पे डबल बॉन्ड मिलेगा। अगर इधर से करें एक दो तीन, तीसरे नंबर पे डबल बॉन्ड मिलेगा। तो हम दोनों तरफ से कर सकते हैं, ठीक है। तो एक दो तीन चार पाँच, ठीक है। कितने नंबर पे डबल बॉन्ड मिला, तीसरे नंबर पे, ठीक है। तीसरे नंबर पे हमें डबल बॉन्ड मिल गया, तो अब आसानी से निकाल लेंगे। देखो कितने कार्बन है लॉन्ग चेन में, कितने कार्बन है, पाँच कार्बन, इसलिए पाँच कार्बन के लिए हम क्या लिखते हैं, पेंट लिखते हैं, ठीक है। तो पेंट लिख देंगे यहाँ पे, हमने लिखा पेंट। तीसरे कार्बन पे डबल बॉन्ड लगा हुआ है तो लिखा हमने क्या, सॉरी, तो देखो यहाँ पे एक गड़बड़ हो गई है, हमें डबल बॉन्ड तो यूज करना ही पड़ेगा ऐसे। अगर आप ऐसे पाँच में कार्बन पे नंबरिंग करोगे तो हो जाएगा वो गलत, ठीक है। हमें क्या करना पड़ेगा, ऐसे देखो C H three C H two C double bond C H two, और यहाँ पे क्या होगा C H two सी एच थ्री ठीक है। तो आपको नंबरिंग इधर से करनी पड़ेगी क्योंकि डबल बॉन्ड इधर से नज़दीक मिलेगा, एक दो तीन चार, ठीक है। अगर उधर से कर रहे हैं तो, तो तीसरे कार्बन पे डबल बॉन्ड मिल रहा है, एक दो तीन। इधर से कर रहे हैं तीसरे कार्बन पे एक दो तीन, लेकिन इधर से कर रहे हैं तो पहले कार्बन पे डबल बॉन्ड मिल रहा है। देखो एक पे किया तो पहले ही कार्बन पे हमें डबल बॉन्ड मिल गया, तो हमें नंबरिंग इधर से करनी पड़ेगी, ये हम गलत कर रहे थे, ठीक है। अगर ऐसे करोगे तो ये रॉन्ग हो जाएगा, ठीक है। तो पेपर में ऐसे ही तगड़े क्वेश्चन आते हैं कि जिससे लोग फंस जाए, ठीक है, क्वेश्चन गलत कर दे, लेकिन आप ध्यान से देखो हमें क्या करना पड़ेगा, जिधर से डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड नज़दीक मिलेगा उधर से हमें नंबरिंग करनी है, ठीक है। इधर से करेंगे तीसरे नंबर पे मिलेगा, अगर इधर से करेंगे तो पहले पे मिलेगा, इसलिए हमें इधर से करना पड़ेगा, ठीक है। वन टू थ्री फोर, या इधर भी कर सकते हो वन टू थ्री फोर, ठीक है, इधर का भी करो, बस डबल बॉन्ड नज़दीक मिलना चाहिए। तो देखो अब इधर ये जो सी एच थ्री और सी एच टू है, ये हमारा आपका जैसे ग्रुप लगा होता है उसी टाइप से मिलेगा, तो इसे हम क्या लिख सकते हैं सी टू एच फाइव। देखो दो कार्बन पाँच हाइड्रोजन तीन दो पाँच, तो सी टू एच फाइव लिख सकते हैं ना। तो देखो कितने कार्बन पे आपका सी टू एच फाइव लगा है, दूसरे कार्बन पे, तो उसी प्रकार लिखना है टू एथिल, जैसे अभी तक लिखते आ रहे हो, अभी तक पहले वाले जो एग्जाम्पल हमने देखे थे, ठीक है, उसी पे पहले वाले एग्जाम्पल जो देखे थे इस पे जैसे आपने लिखा था टू मेथिल, ठीक है, उसी प्रकार क्या करना है इसमें भी लिखना है, उसी प्रकार इसमें भी लिखेंगे टू एथिल, दो कार्बन ना तो टू एथिल लिख दिया। आप देखो कितने, आप यहाँ पे क्या हो गया वन टू थ्री फोर, चार कार्बन, तो क्या लिखेंगे चार कार्बन के लिए ब्यूट लिखेंगे, हमने लिख दिया ब्यूट, चार कार्बन के लिए लिखा ब्यूट। और कितने पे हमारा ईन लगा हुआ है, कितने कार्बन पे हमारा ईन लगा हुआ है, एक पे, तो ब्यूट वन और क्या लिखेंगे ईन, तो ये हो गया इसका नाम two ethyl but one ene, ठीक है, two ethyl but one ene, ठीक है। देख सकते हो एकदम आसान, two ethyl but one ene, ठीक है। तो एकदम आसान था, बस आपको करना क्या, डबल बॉन्ड ट्रिपल बॉन्ड इधर से नज़दीक मिले उधर से ही करना है, ठीक है। अब अगला देखते हैं, अगला नंबर पे क्या कह रहा था हमारा, ये वाला था, ठीक है। इधर से देखते हैं, इस पे देखो जिधर से लंबी चेन मिले कार्बन की, तो एक दो तीन चार पाँच, पाँच मिल रही, इधर से देखो one two three four five, five दोनों में मिल रही है। लेकिन अब दूसरा नंबर पॉइंट क्या है, जिधर से ग्रुप नज़दीक मिले उधर से नंबरिंग कर दिए, तो किधर से करेंगे, इधर से, क्योंकि इधर एक दो दूसरे नंबर पे ही ग्रुप मिल रहे हैं, तो तीन चार पाँच, इसलिए हम इधर से नंबरिंग करेंगे, ठीक है। तो इधर से नंबरिंग क्यों की, क्योंकि इधर से ग्रुप मिला नज़दीक, इसलिए इधर से नंबरिंग की, ठीक है। तो लिखेंगे क्या, दूसरे कार्बन से आपके दो मेथिल जुड़े, एक मेथिल ये, एक मेथिल ये, तो हम लिखेंगे टू डाई मेथिल लिखेंगे, क्या लिखेंगे डाई मेथिल, ठीक है। क्या लिखेंगे, टू पर क्या लगे डाई मेथिल, दोनों पे क्या लिखे हैं डाई मेथिल, ठीक है। तो टू डाई मेथिल, और कितने कार्बन है पाँच, तो पाँच के लिए क्या लगता है पेंट, और है कौन सा एल्केन, तो पेंटेन, तो टू टू डाई मिथिल पेंटेन, ठीक है। टू पर क्या लगे, दोनों तरफ मेथिल लगे, तो टू डाई मिथिल पेंटेन, ठीक है। तो ये इसका नाम हो जाएगा टू डाई मिथिल पेंटेन। तो देख सकते हो कितना आसान था IUPAC नाम निकालना, बस आपको करना क्या है, पहले आप लॉन्ग चेन ढूंढो, लॉन्ग चेन ढूंढ लोगे, फिर देखो ग्रुप किधर से नज़दीक है, या डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड किधर से नज़दीक है, ठीक है। फिर उस पर देख लो कौन सा हाइड्रोकार्बन है, सिंगल बॉन्ड है, डबल बॉन्ड, ट्रिपल बॉन्ड, उसी हिसाब से लगा दो। तो देखो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट थे ये क्वेश्चन, तो इसी टाइप के क्वेश्चन आते हैं, ठीक है, फंसाने वाले एग्जाम में। तो भाई अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। Okay, thanks for watching this video.